हल्दी के वायदा कारोबार पर क्या लगेगी रोक? दरअसल agri commodity वायदा बाजार में हल्दी के वायदा कारोबार को लेकर आजकल संग्राम चल रहा है। पहले जहां मराठवाड़ा विदर्भ में एक व्यापारी संघ ने वित्त राज्य मंत्री भागवत कराड़ को पत्र लिखकर हल्दी में वायदा कारोबार बंद करने की मांग की थी, वहीं अब हल्दी की प्रोडक्ट एडवाइजरी कमेटी ने कराड़ को पत्र लिखकर इस मांग का पुरजोर विरोध कर डाला है। हल्दी की पीएसी के चेयरमैन और निजामाबाद के हल्दी कारोबारी पूनम चंद गुप्ता ने वित्त मंत्री, वित्त राज्य मंत्री को लिखे पत्र में कहा कि पूरी दुनिया में वायदा बाजार का इस्तेमाल कृषि commodity की कीमतों के पारदर्शी निर्धारण और मूल्य जोखिम प्रबंधन के लिए किया जाता है और भारत में भी हल्दी का वायदा कारोबार सफलतापूर्वक इन उद्देश्यों को पूरा कर रहा है। पत्र में कृषि commodity exchange, national commodity and derivative exchange यानी एनसीडीएक्स पर मौजूदा हल्दी वायदा के कारण कीमतों पर असर पड़ने के आरोपों को गलत बताया गया है। गुप्ता ने कहा है कि महाराष्ट्र हाजिर बाजारों की कीमतों का विश्लेषण कर हमने पाया है कि वहां क्वालिटी और ग्रेड के आधार पर सबसे अधिक और सबसे कम कीमतों के बीच अलग अलग समय में 30 फीसद से 80 फीसद तक का अंतर रहा है। ऐसे में एक स्टैंडर्ड रेफरेंस रेट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके अभाव में बाजार के स्टॉक होल्डर्स अपने माल की बिक्री में कोई फैसला नहीं ले पाते। इधर एनसीडीएक्स वायदा में लंबे समय से काम कर रहे हल्दी उत्पादक किसानों के दो एफपीओ ने भी हल्दी वायदा का कारोबार रोकने की व्यापारी संघ की मांग का विरोध करते हुए पीएसी चेयरमैन को पत्र लिख डाला, जिसे उन्होंने अपने पत्र के साथ ही वित्त राज्य मंत्री कराड़ को भी भेजा। महाराष्ट्र के वाशिम से परिवर्तन ऑर्गेनिक एफपीओ और हंगोली से सूर्य एफपीओ के हस्ताक्षर वाले पत्र में कहा गया कि वायदा बाजार होने से हम किसानों को कई तरह से लाभ मिलता है। एक तो हमें आगे का भाव देखकर यह अंदाज़ा मिल जाता है कि हल्दी की बुआई फायदेमंद है या नहीं। वहीं दूसरी ओर मूल्य के किसी उतार चढ़ाव से हमारे सदस्य किसानों को बचाने के लिए हेजिंग भी कर पाते हैं। दरअसल कृषि वायदा में शामिल हर commodity के बारे में वायदा कारोबार के नियम तय करने के लिए सेबी की देखरेख में एक कमेटी बनती है, जिसमें उस commodity के तमाम वैल्यू चेन पार्टिसिपेंट जैसे व्यापारी, एक्सपोर्टर्स, प्रोसेसर, मिलर्स, किसान, एफपीओ इत्यादि शामिल होते हैं। इस कमेटी की बैठक एक नियमित अंतराल पर होती रहती है, जिससे संबंधित commodity से जुड़ी तमाम घटनाओं पर विस्तृत चर्चा की जाए। पिछले दिनों इस कमेटी की मुंबई में बैठक हुई, जिसमें कुछ व्यापारी संगठनों द्वारा हल्दी के वायदा कारोबार पर रोक लगाने की मांग की चर्चा की गई। इसी बैठक में कमेटी ने सर्वसम्मति से यह तय किया कि उसे भी कराड़ को पत्र लिखकर इस मांग का विरोध करना चाहिए। बहरहाल अभी ऐसा कुछ नहीं है कि हल्दी के वायदा कारोबार पर रोक लगेगी या नहीं। Bureau report, market times TV.